सॉफ्टवेयर का मतलब क्या होता है? अच्छा सॉफ्टवेयर छोड़ो, ऐप सुने हो मोबाइल में, है ना? हमको फेसबुक चलाना है तो मोबाइल में किसको इंस्टॉल करना पड़ता है? फेसबुक एप्लीकेशन को। अगर हमको व्हाट्सअप चलाना है तो किसको इंस्टॉल करना पड़ेगा? व्हाट्सअप एप्लीकेशन को, ठीक है। तो जिस प्रकार मोबाइल में ऐप होते हैं उसी प्रकार कंप्यूटर में क्या होते हैं? सॉफ्टवेयर होते हैं। नाम बदल गया है, काम एक ही होते हैं। ले देखें, ऐप हो या सॉफ्टवेयर हो, दोनों ही एक प्रकार से प्रोग्राम होते हैं। एक प्रोग्राम भी हो सकता है और ढेर सारे प्रोग्राम का कलेक्शन भी हो सकता है। उदाहरण के लिए अगर मैं बात करूं व्हाट्सअप की, तो व्हाट्सअप तो सब चलाते हैं। क्या क्या काम करता है व्हाट्सअप बताओ मुझे? चैटिंग करता है, है ना, चैटिंग करने का काम करता है। एक तो वॉइस के लिए उपयोग किया जाता है, वॉइस कॉल भेज सकते हैं या जो भी वॉइस मैसेज भेज सकते हैं। इसके अलावा अपन जो है वीडियो चैटिंग कर सकते हैं, स्टेटस लगा सकते हैं, है ना, और बहुत सारी चीज़ें हम उसमें कर सकते हैं। तो जो सिर्फ चैटिंग करने का काम है वो क्या है? वो एक प्रोग्राम है। वीडियो कॉल करने का एक प्रोग्राम है, वॉइस का एक प्रोग्राम है, यानी कि एक ही प्रोग्राम है कि एक से अधिक प्रोग्राम हो गए? बताओ, एक ही प्रोग्राम है कि एक से अधिक हो गए? एक से अधिक हो गए ना। तो एक प्रोग्राम हो या एक से अधिक हो, उन सबके कंप्लीट जो बंडल होता है उसके हम क्या बोलेंगे? सॉफ्टवेयर बोलेंगे या एप्लीकेशन बोलेंगे। तो हम सिंपल बोल सकते हैं कि प्रोग्राम के कलेक्शन को हम सॉफ्टवेयर बोल सकते हैं। एक प्रोग्राम हो सकता है या मल्टीपल प्रोग्राम हो सकते हैं। अब कंप्यूटर में चल रहा है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, मोबाइल में चल रहा है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर, मोबाइल सॉफ्टवेयर को एप्लीकेशन बोल देते हैं, ठीक है। देखो, अगर मैं बात करूं किसकी, इंसान की, तो इंसान को अगर कोई काम देना है तो कैसे दोगे आप? सिंपल बोल दोगे वो काम कर लेगा। मतलब समझदारी तो इतनी रहती है कि काम कर लेगा। जैसे हमने किसी व्यक्ति को बोले कि कोई दुकान जाना है और कुछ सामान लेकर आना है तो ले आएगा वो, नहीं मिलेगी थोड़ी आउटसाइड वाली दुकान से ले आएगा, वो भी नहीं मिली तो थोड़ा अपने हिसाब से कॉमन सेंस उपयोग करके कहीं और से लेके आ जाएगा। परंतु ये काम अगर अपन मशीन को देते हैं तो मशीन को अपन ने काम दिए तो क्या होगा बताओ जरा। मशीन को यदि काम देते हैं तो हमने जो टारगेट दिए वो अगर नहीं मिला तो वो काम नहीं करेगा। मतलब उसके अंदर कॉमन सेंस है क्या? नहीं। एआई है क्या? नहीं। तो उसको हमको निर्देशों को एक एक करके देना होता है। एक एक करके बोले तो पहली स्टेप में क्या करना है, दूसरी स्टेप में क्या करना है, तीसरी में क्या करना है, चौथी में क्या करना है, पांचवें में, छठवें में। अगर मान लो ये जो लाइन है अगर आगे पीछे होती है तो भी दिक्कत है। मान लो दसवें नंबर का काम को अगर पांचवें में कर देते तो भी दिक्कत है। जैसे मान लो अपन ने बोले कि व्यक्ति को खड़ा होना है एक स्टेप, फिर राउंड रोटेट होना है दूसरी स्टेप, सौ मीटर दूर चलना है तीसरी स्टेप, लेफ्ट में घूमना है सौ मीटर चौथी स्टेप, कोई दुकान दिखी उसमें से कुछ काम करना है पांचवी स्टेप। अगर हमने पहले ही बोल दी पांचवी स्टेप में दुकान दिखी तो वो तो यहाँ से उठा ही नहीं है ना, कैसे दुकान दिखेगी। तो जो निर्देश है, जो लाइन है, हमने जो कोड लिखे हैं वो क्रम अनुसार होना चाहिए कि नहीं बताओ।
कि बिना क्रम के होना चाहिए? सीक्वेंस में होना चाहिए। तो ये जो निर्देश है, निर्देश बोले तो हम ऐसा बोल सकते हैं इंस्ट्रक्शंस। क्या बोल सकते हैं? इंस्ट्रक्शन। जो लाइन ऑफ इंस्ट्रक्शंस है वो क्या होने चाहिए? सीक्वेंस में होना चाहिए। उसी को हम क्या बोल देते हैं? एक प्रोग्राम। क्या बोल देते हैं? प्रोग्राम। जैसे उदाहरण के लिए किसी के घर में कोई कार्यक्रम हो रहा है, बर्थडे का कार्यक्रम बोले तो, तो क्या होता है बताओ जरा सीक्वेंस में? पहले केक काट देते कि फिर शुरुआत से कुछ कुछ होता है, आओ भगत होती है, मेहमानी मेहमानी जो भी चीज़ है, बाद में फिर केक काटेगा। केक काटने के बाद क्या खिलाया जाएगा? नाश्ता वास्ता जो भी है, खाना। तो क्या पहले खाना खिला देते? नहीं ना। तो वो भी क्या है, एक सीक्वेंस है कि नहीं? तो बर्थडे का एक कार्यक्रम यानी कि प्रोग्राम है। उसी प्रकार कंप्यूटर से कुछ काम कराना तो हमको क्या देना पड़ता है? प्रोग्राम। प्रोग्राम कैसे होते हैं? निर्देशों का क्रम, यानी कि सीक्वेंस में होना चाहिए, आगे पीछे होगा क्या? नहीं। उदाहरण के लिए अपन ने इंसान को बोले कि चाय बनाओ तो वो तो बना लेगा फटाक से जाकर किचन, बस पता चल जाए। पर रोबोट को बोले कि चाय बनाओ तो उसको कैसे बोलना पड़ेगा? पहले उठो, राइट में जाओ, लेफ्ट में जाओ, किचन मिलेगा, गैस दिखेगी, गंजी दिखेगी, दूध दिखेगा, बर्तन जो भी है उसमें डालो सब चीज़ और गैस के ऊपर रखो, फिर गैस का स्विच ऑन करो, लाइटर जलाओ और उसके बाद दस मिनट पकने दो जो भी है, और छना के वापस लाओ। मान लो उसको पहले बोल देते गैस का स्विच ऑन करो और फिर गंजी अंजी समेटते रहे, उतनी देर में फिर लाइटर जलाया तो ब्लास्ट, मतलब रोबोट भी गया, हम भी गए, किचन भी गए, सब। तो ये जो निर्देश है वो क्रम अनुसार होना कितनी जरूरी है? बहुत जरूरी। अगर क्रम अनुसार नहीं होते हैं तो ये सही से काम करेगा क्या? नहीं करेगा। तो इसलिए सॉफ्टवेयर कैसे होते हैं? सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का समूह होता, मतलब प्रोग्राम का कलेक्शन होता है। और प्रोग्राम क्या होता है? निर्देशों का कलेक्शन होता है। निर्देश कैसे होते हैं? लाइन बाय लाइन, और वो भी सीक्वेंस में, मतलब एक के बाद दो आएगा, दो पहले नहीं आएगा, ऐसा आप समझ जाना। तो रोबोट या कंप्यूटर हम बोले तो कंप्यूटर को काम कराने के लिए हमको इंस्ट्रक्शंस का ग्रुप देना होता है लाइन बाय लाइन, उसे हम क्या बोल देते हैं? प्रोग्राम। और प्रोग्राम के कलेक्शन को हम क्या बोल देते हैं? सॉफ्टवेयर बोल देते हैं। जैसे चाय बनाने का प्रोग्राम हो सकता है रोबोट के द्वारा, हम हमारे लिए तो कोई प्रोग्राम नहीं होता, हमारे लिए आदेश दे दिए, खट्टी बने मीठी बने कुछ भी बने, क्या फ़र्क पड़ता है, पर बन के आ जाती है, आ जाती कि नहीं? तो ये हो जाता है हमारा प्रोग्राम। तो हमने पहले क्या देखे? इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शन का मतलब एक पर्टिकुलर लाइन जो हम बोलते हैं कुछ करने के लिए। जैसे मान लो खड़े हो जाओ, तो वो क्या है? एक इंस्ट्रक्शन। पर खड़े हो जाओ कुछ काम है क्या? नहीं। खड़े होकर पीछे जाओ और वो बटन को ऑन करके आओ, वो क्या है? कंप्लीट एक प्रोग्राम। तो एक ही लाइन है कि ढेर सारी लाइन उसमें, चार पांच लाइन हो गई, खड़े हो, पीछे मुड़ो, बटन चालू करो, वापस आओ, तो चार पांच लाइन क्या है? इंस्ट्रक्शंस। उसी को हम क्या बोल देते हैं? प्रोग्राम। और ढेर सारे प्रोग्राम मिलकर क्या बन जाते हैं? सॉफ्टवेयर। अब प्रोग्राम हम सिंपल मैंने बताया ना, जैसे कि भाई चैटिंग करना एक प्रोग्राम है, पर चैटिंग हो गया, वीडियो कॉल हो गया, वॉइस हो गया, उन सबसे मिलाकर क्या बन गया आपका? सॉफ्टवेयर। एम एस वर्ड भी एक सॉफ्टवेयर है, पढ़े हमने। तो एम एस वर्ड एक सॉफ्टवेयर है, तो क्या है वो? देखो एक प्रकार से उसमें क्या होता है, हम डॉक्यूमेंट तैयार कर सकते हैं, वर्ड प्रोसेसिंग का काम कर सकते हैं, और क्या क्या कर सकते हैं एम एस वर्ड में बताओ?
बहुत सारे काम कर सकते हैं, मतलब आप गिन नहीं सकते। तो वो क्या है, सॉफ्टवेयर है कि प्रोग्राम है, ये बताओ? सॉफ्टवेयर, क्योंकि उसमें मल्टीपल प्रकार मल्टीपल प्रकार के प्रोग्राम है। अब यहाँ सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन आप पढ़ लेना, अपन ने समझ गए। अब जरूरत क्यों पड़ती है बताओ जरा मुझे। मान लो आपके पास मोबाइल है, कंप्यूटर मत देखो अभी, मोबाइल है, तो मोबाइल क्या करता है, जब तक कि उसमें सॉफ्टवेयर ना हो तब तक वो ऑन नहीं होगा। चालू होता है क्या? नहीं होता। तो सबसे पहले मोबाइल या कंप्यूटर को चालू करने के लिए भी हमको किसकी ज़रूरत पड़ रही है? सॉफ्टवेयर की, जिसका नाम है एंड्रॉयड या ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसका नाम है विंडोज़। समझ गए। दूसरी चीज़, लेटर वगैरह एप्लीकेशन वगैरह टाइप करना था हमको एम एस वर्ड की ज़रूरत पड़ रही, तो भी क्या है, सॉफ्टवेयर है। फिर उसके बाद चार्ट वगैरह निर्माण करना है, चार्ट बनाना है, तो किसकी ज़रूरत पड़ रही है? एम एस एक्सेल की। उसके बाद हमने प्रेजेंटेशन बनाए थे, तो किसकी ज़रूरत पड़ी? पावर पॉइंट की। डेटा को मैनेज करना है बोले तो M S Access database software. Internet का उपयोग करना है तो गूगल क्रोम हो गया, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया, ये सब क्या है, सॉफ्टवेयर। तो इसका मतलब बिना सॉफ्टवेयर के ना तो हम कंप्यूटर में कुछ कर सकते हैं, ना ही मोबाइल में कुछ कर सकते हैं। तो सॉफ्टवेयर की कितनी आवश्यकता है वो हमको बताने की ज़रूरत नहीं है, हम आसपास देख भी रहे, ठीक है, हर चीज़ के लिए। जैसे आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है, सॉफ्टवेयर क्या है, सॉफ्टवेयर के वर्तमान परिप्रेक्ष्य में इसकी आवश्यकता बताइए। अब बताओ, बिना सॉफ्टवेयर के कोई काम हो रहा है क्या? नहीं। आप उदाहरण अपने मोबाइल से शुरू कर लो। जैसे मान लो अगर आपको क्या करना है, कुछ चीज़ सर्च करना है, तो आपको गूगल क्रोम लगेगा। तो गूगल क्रोम क्या है, सर्च करने, इंटरनेट में घूमने, नेविगेट करने के लिए। नेक्स्ट आपको मिलेगा कि अगर आपको चैटिंग करना है, किसी को इंस्टेंट मैसेज करना है, तो आपको व्हाट्सअप की ज़रूरत पड़ रही, ठीक है। अगर आपको ऑनलाइन क्लास लेना है तो जूम मीटिंग, गूगल मीट की ज़रूरत पड़ रही, पढ़ना है यूट्यूब की ज़रूरत पड़ रही। तो ये सब क्या है, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में सॉफ्टवेयर की आवश्यकता है। तो आप कितना लिखोगे, थक जाओगे लिखते लिखते, पर हमको लिखना तीन चार ही पेज है, थकना नहीं है, ठीक है। तो इसलिए इसकी रिक्वायरमेंट जितनी उतना लिखना। अब बोल रहा है सॉफ्टवेयर तो है, पर सॉफ्टवेयर के प्रकार बताओ। प्रकार क्यों भाई, उसके काम की जो कैटेगरी होती है, जैसे मान लो कुछ सॉफ्टवेयर जो होते हैं किसके लिए उपयोग होते हैं, कंप्यूटर को चालू करने के लिए, कंप्यूटर की बेसिक एक्टिविटी को मैनेज करने के लिए, तो उस प्रकार के सॉफ्टवेयर को हम क्या बोल देंगे, सिस्टम सॉफ्टवेयर। जैसे कंप्यूटर को चालू करनी है, मोबाइल को चालू करने के लिए सबसे बेसिक सॉफ्टवेयर कौन सा है, ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम में आप देखो एंड्रॉयड आ जा रहा है, या फिर हम बात करें दूसरे जैसे एप्पल के जो डिवाइस है उसमें आपका मैक आ जाता है या फिर आईओएस आ जाता है, है ना, एंड्रॉयड के बदले। और इसके जो कंप्यूटर की बात करें तो उसमें क्या आ जाता है, विंडोज़ आ जाता है। विंडोज़ हम चलाते हैं डेली बेस पे। अब हमारी भाषा को कंप्यूटर नहीं समझ पाता तो एक बेसिक सॉफ्टवेयर ज़रूरत पड़ती जिसका नाम क्या है, ट्रांसलेटर। ट्रांसलेटर तीन प्रकार के होते हैं, आगे हम बात करेंगे। तो ट्रांसलेटर क्या करता है, हमारी भाषा को मशीन भाषा में बदलता है और मशीन उसको एग्जीक्यूट करती है और फिर हमको ट्रांसफ़र करती है, ठीक है। हमको पता नहीं चलता पर होता है। अब सिस्टम चालू हो गया, सिस्टम की बेसिक एक्टिविटी भी हो गई, परंतु क्या बेसिक एक्टिविटी चालू करने बस से काम हो जाता है? बताओ मुझे। अगर आपके मोबाइल में व्हाट्सअप नहीं है, फेसबुक नहीं है, इंस्टाग्राम नहीं है, या फिर एम एस वर्ड नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपका मोबाइल चालू हो गया है, तो आप क्या उपयोग करोगे कुछ चीज़?
कोई काम का नहीं है। तो आपको जरूरत क्या पड़ती है कि सिस्टम चालू होना बस इंपॉर्टेंट नहीं है, उसमें कुछ कुछ काम करते हैं हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, वो हो जाती है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। जैसे लेटर टाइप करना है, आपका प्रेजेंटेशन बनाना है, एक्सेल सीट में काम करना है, डेटाबेस मैनेज करना है, तो हमको किसकी जरूरत पड़ेगी? एम एस ऑफिस की। फोटो एडिटिंग वगैरह, वो बैनर बनाना है, पोस्टर बनाना, तो किसकी जरूरत पड़ रही है? फोटोशॉप की। या फिर आप वीडियो एडिट करना चाहते हैं, इंटरनेट सर्फ करना चाहते हैं, इंटरनेट में नेविगेशन करना चाहते हैं, तो भी किसकी जरूरत पड़ रही है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की। अब बताओ मुझे, चालू हो गया सिस्टम, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यूज़ कर लिए, समय समय पे उसको मेंटेन करना पड़ेगा कि नहीं? सिस्टम को हैंग हो गया है, स्लो चलने लगा है, कैश फाइल आ गई है, टेम्परेरी फाइल आ गई है, तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस के लिए यूज़ होते हैं, जिसके अंतर्गत आपके सिस्टम टूल्स आ जाते हैं। वायरस वगैरह आ गया था आपके, एक प्रकार से ट्रोजन वगैरह जो भी चीज़ होती है, तो उसको हटाने का काम कौन करता है? एंटीवायरस। तो तीन मुख्य कैटेगरी होती है, अगर एग्जाम में पूछे तो ये दो भी हो जाते हैं। कौन कौन से? एक तो सिस्टम आ जाता है और एक एप्लीकेशन। परंतु यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक, एक और कैटेगरी है जो कि इसके अंदर समाहित रहती है। सिस्टम सॉफ्टवेयर बोलते मतलब यूटिलिटी आ जाती है, पर अगर अलग से गिने तो भी गिना जा सकता है उसको, ठीक है। तो कितने प्रकार के सॉफ्टवेयर हमारे पास में? तीन। अब यहाँ देखो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या करता है, बताया मैंने कि और जो आपका कंप्यूटर होता है उसको बंद अवस्था से चालू अवस्था में लाता है, यानी कि कंप्यूटर हमारा हार्डवेयर है, बंद रहता है, तो उसमें कार्य करने की क्षमता कौन लाता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर। जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम जितने भी है, चाहे वो कोई भी सिस्टम के हो, मोबाइल के हो, कंप्यूटर के हो, एप्पल डिवाइस के हो, जो भी चीज़ के हो, वो सब किस कैटेगरी में आएंगे? सिस्टम सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में। कौन कौन से काम करते हैं ये आगे हम देखेंगे। और मैंने अभी बताया था सिस्टम सॉफ्टवेयर में ऑपरेटिंग सिस्टम आता है, ट्रांसलेटर आ जाता है, एक लिंकर भी आता है, लोडर भी और डीबगर भी। होते क्या क्या है आगे देखेंगे। चलो ऑपरेटिंग सिस्टम हमने देखे, जैसे एंड्रॉयड की बात करें या फिर विंडोज़ की बात करें, क्या करता है ये बताओ जरा। प्रोसेस मैनेज करेगा। मान लो हमने कोई टास्क दिए तो अंदर क्या प्रोसेस चल रही है, जैसे गुणा भाग करना या जो भी चीज़ करना, तो उसको मैनेज कौन करता है? Operating system. मेमोरी क्या स्टोर करना है, कैसे निकालना है, कितना डिलीट करना है, क्या करना है, सारी चीज़ों को मैनेज कौन करेगा? Operating system. उसके अंदर हार्ड ड्राइव होती है, मेमोरी कार्ड है, हार्ड ड्राइव है, रैम है, रोम है, तो वो डिस्क और फाइल सिस्टम को कौन मैनेज करेगा? Operating system. नेटवर्किंग होती है, जैसे मान लो हमारे मोबाइल में वायरलेस नेटवर्किंग होती है, हम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को जोड़ना है तो बिना वायर के जोड़ते हैं, पर यही बात करें कंप्यूटर की, देखो जरा लैन केबल के माध्यम से जुड़ा है, तो वो नेटवर्किंग कहलाती है। तो नेटवर्किंग को कौन मैनेज कर रहा है? Operating system. किसी अनऑथराइज्ड पर्सन हमारे कंप्यूटर में, मोबाइल में घुसना चाह रहा है, डाटा चुराना चाह रहा है, तो उसको सिक्योरिटी को मैनेज कौन करेगा? Operating system. और आपके मोबाइल या कंप्यूटर से बहुत सारी डिवाइसेस कनेक्ट होती है, जैसे माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, या फिर आप देखोगे तो प्रिंटर हो गया, मॉनिटर हो गया, तो ये सारी डिवाइसेस को मैनेज करने का कौन करता है काम? Operating system. अब ये जो माउस है, माउस आप जैसे ही इसमें अटैच करते हो तो क्या होता है, चलने लगता है।
कैसे चलने लगता है भाई? ये तो अलग अलग पार्ट हो गया और कंप्यूटर अलग पार्ट, तो दोनों को जोड़ने के लिए यहाँ कुछ ना कुछ तो रहना चाहिए। जैसे मान लो अगर आपके पास में कोई अननोन पर्सन आके कुछ मांगे तो आप क्या बोलोगे, कौन है भाई तू? तो उसकी पहचान कराने के लिए कुछ ना कुछ तरीका होना चाहिए। आईडी कार्ड दिखाएगा या फिर कुछ बताएगा कि मैं फलान फलाने का वो हूँ कैंडिडेट या जो भी। तो कनेक्टिविटी के लिए कोई ना कोई तरीका होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। ऐसे ही यहाँ जो माउस होता है, कीबोर्ड होता है, ये माउस कीबोर्ड जब ऑपरेटिंग सिस्टम से कनेक्ट होंगे तो उसके लिए कनेक्ट करने का तरीका होता है डिवाइस ड्राइवर। क्या होता है? Device driver. जैसे उदाहरण के लिए आपको लैपटॉप चलाना था, लैपटॉप को ऑपरेट करने वाला ऑपरेटर कहलाता है। गाड़ी चलाना है, ट्रक चलाना है, बाइक चलाना है, कुछ भी चलाना तो वो ड्राइवर कहलाता है। कहलाता है कि नहीं कहलाता? ऐसे ही इस माउस को इस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कनेक्ट करके चलाने के लिए क्या यूज़ किया जाता है? Device driver. डिवाइस है ना, ये एक प्रकार की क्या है? डिवाइस। इनपुट डिवाइस हो गई, आउटपुट डिवाइस हो गई, तो किसी भी प्रकार की डिवाइसेस हो उनको चलाने के लिए एक सॉफ्टवेयर लगता है जो क्या बताता है कि ये कनेक्ट हो जाए, है ना, मतलब काम करने को बनाता है, तो उसे क्या बोलते हैं अपन? ड्राइवर। ड्राइवर से समझ गए होंगे जो ऑपरेट करता है। अब यहाँ बात करेंगे किसकी? ट्रांसलेटर की। तो ट्रांसलेटर तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है असेंबलर, दूसरा होता है कंपाइलर, तीसरा होता है इंटरप्रेटर। तो असेंबलर क्या करता है? देखो, जब हम कंप्यूटर में मशीन, मतलब हमारी भाषा नहीं थी, हम नहीं समझ पाते थे, वो भाषा क्या थी? मशीन भाषा। मशीन भाषा को अपग्रेड करके एक भाषा बनाई गई जिसका नाम था असेंबली भाषा। ठीक है, असेंबली भाषा आगे प्रोग्रामिंग में पढ़ेंगे। तो ये भाषा को कंप्यूटर तो समझेगा नहीं, क्योंकि कंप्यूटर क्या है? मशीन। वो सिर्फ किस भाषा को समझेगा? मशीन भाषा को। तो असेंबली लैंग्वेज में लिखे गए कोड को किस भाषा में बदलेगा? मशीन भाषा में। कौन? असेंबलर। फिर बाद में आ गए हमारी भाषा, मतलब हम इंग्लिश में कुछ में टाइप कर लेते कोई भी लैंग्वेज में, तो वो जो लैंग्वेज में हम टाइप करते हैं उसे क्या बोल देते हैं हम? सोर्स कोड। क्या बोल देते हैं? Source code. और कंप्यूटर तो अभी भी मशीन भाषा समझ रहा है, तो सोर्स कोड को मशीन भाषा में कौन बदलेगा? कंपाइलर। इसके बाद सोर्स कोड यहाँ भी रहता है और यहाँ पे भी मशीन भाषा रहती है, तो सोर्स कोड को मशीन भाषा में बदलता भी है और साथ में उसको रन कर देता है। रन करने का मतलब समझते हैं, एग्जीक्यूट कर देना। ठीक है, तो ये एक काम एक्स्ट्रा कर रहा है कौन? इंटरप्रेटर। जबकि ये काम कम कर रहा है, ये सिर्फ क्या कर रहा है? बदल रहा है, मतलब कन्वर्ट कर रहा है। और ये कन्वर्ट करने के बाद क्या कर रहा है? एग्जीक्यूट भी कर दे रहा है। तो एक काम एक्स्ट्रा कर रहा है कौन? इंटरप्रेटर। पर ध्यान से देखो, जैसे आप देखे होंगे थोक और रिटेल, मतलब थोक और फुटकर समझते होंगे। थोक मतलब हो जाता है बल्क में बहुत सारी चीज़ें, और फुटकर का मतलब एक एक करके। जब एक एक करके कोई चीज़ लेते तो आपको डैमेज वगैरह आसानी से पता चल जाते हैं, चलते कि नहीं चलते, परंतु थोड़ा सा महंगा मिलता है फुटकर लेने में, और क्या होता है थोड़ा सा समय ज़्यादा भी लगता है। और आप थोक की बात करें तो वहाँ बल्क में बहुत सारी चीज़ें मिलती है, कम में मिल जाती है और डैमेज वगैरह मिल जाते हैं, पर डैमेज बाद में पता चलते तुरंत पता चल जाते हैं, मान लो आपने सौ पीस कोई चीज़ लेके आओ पैक पूरा, उसको खरीद के ले आओ, वहाँ चेक करने देता है कि वो नहीं पैक है भाई घर ले जाओ, खराब है कुछ तो दिक्कत होती है, मतलब ढूंढने में थोड़ी सी मेहनत लग रही कि नहीं बताओ, लग रही है। पर जो फुटकर वाला व्यक्ति है वो तुरंत तुरंत देख ले रहा है, थोड़ा सा महंगा पड़ रहा है, टाइम खपत भी हो रही। तो यहाँ पे कंपाइलर को आप मान सकते हैं कि आपने एक पेज लिखे, एक पेज में प्रोग्राम लिखे इतने सारे, ढेर सारे, इस कंप्लीट प्रोग्राम में चाहे पचास लाइन हो चाहे हज़ार हो, इस हज़ार लाइन को एक बार में किस भाषा में बदल देगा ये मशीन, कौन, कंपाइलर। पर जो इंटरप्रेटर है वो क्या करेगा, इसमें बीस लाइन लिखी है तो हर एक लाइन को एक एक बार में एग्जीक्यूट करेगा, ट्रांसलेट करेगा, एग्जीक्यूट करेगा, ट्रांसलेट एग्जीक्यूट। तो इसको समय ज़्यादा लग रहा है कि नहीं बताओ मुझे, तो पर इसमें गलती पता चल रही कि नहीं एक बार में, जैसे एक लाइन में गलती है तो वहीं बता देगा, पर इसमें पता चल रहा है गलती, तो इसमें गलती ढूंढना थोड़ा आसान नहीं है और इसमें आसान है। दोनों एक ही काम कर रहा है पर ये एग्जीक्यूट भी कर रहा है। चलो आगे चलते हैं। असेंबलर हमने देख लिए, कंपाइलर देख लिए। देखो कंपाइलर जो है हमारी भाषा को जीरो वन जीरो वन में बदल देता है। इसी प्रकार आपको इंटरप्रेटर देखने को मिलेगा, इंटरप्रेटर जो है एग्जीक्यूट भी कर देता है। दोनों में अंतर पढ़ लेना, जो मैंने बताया अभी सारी चीज़ें वो यहाँ पे लिखी हुई है। अब देखो जो सोर्स कोड था, सोर्स कोड अभी देखिए अपन ने, सोर्स कोड को कंपाइलर क्या करता है, मशीन कोड। मशीन कोड को हम ऑब्जेक्ट कोड भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ऑब्जेक्ट कोड। पर ऑब्जेक्ट कोड रन होने योग्य कोड नहीं है, ऑब्जेक्ट कोड को हम रन नहीं कर सकते। रन करने के लिए हमको जरूरत पड़ती किसकी, ई एक्स ई की। किसकी जरूरत पड़ती, ई एक्स ई। जैसे आपके मोबाइल में आप ए पी के फाइल डाउनलोड करते हो, करते कि नहीं मोबाइल में एंड्रॉयड, उसी प्रकार कंप्यूटर में कौन सी फाइल होती है, ई एक्स ई, एग्जीक्यूटेबल फाइल। ठीक है, तो लिंकर क्या करता है, लिंकर ऑब्जेक्ट कोड को ई एक्स ई फाइल में बदलने का काम करता है ताकि वो रन हो सके, और लोडर जो है, लोडर उसको एग्जीक्यूट कर देता है। ठीक है, अब यहाँ लाइब्रेरी फंक्शन होते हैं कुछ। अब लाइब्रेरी का मतलब समझते होंगे आप, जहाँ पे ढेर सारी चीज़ों का कलेक्शन होता है। जैसे बुक की लाइब्रेरी बोले तो बुक का कलेक्शन, अब फंक्शन की लाइब्रेरी बोले तो फंक्शन का कलेक्शन। तो जो भी फंक्शन लगते हैं वो यहाँ से लोड होकर इधर एग्जीक्यूट हो जाते हैं। इसके बाद एक और होता है लोडर, तो लोडर हमने देख लिया। यहाँ डीबगर होता है। डीबगर मतलब क्या होता है, चलो मुझे बताओ बग का मतलब क्या होता है। बग सुने कहीं आपने? बग मतलब क्या होता है, गलती। बग मतलब क्या हो जाता है, गलती हो जाता है। ठीक है, तो एरर हम बोल सकते हैं बग को, नहीं बोल सकते। अब बग का अपन सामने लगा देते हैं डी, मतलब एरर रहित, यानी एरर को हटाने वाला, डीबग। ठीक है, और डीबग करने की प्रोसेस कौन करता है, डीबगर करता है। ठीक है, एरर, बग मतलब एरर, सिनोनिम्स है उसका ये। बग मतलब कंप्यूटर भाषा, एरर मतलब नॉर्मल बोल देते हैं अपन वैसे ग्रामर। जैसे मान लो अपन एम एस वर्ड में भी देखें तो ग्रामेटिकल एरर आ जाती है, या फिर हम हाँ उसमें देखें कि इसमें इंग्लिश में, तो इंग्लिश में भी एरर बोल देते हैं। तो यहाँ पे एरर को क्या बोला जाता है, बग, और बग को क्या किया जाता है, हटाने का काम, डीबग। और डीबग करने का काम कौन करता है, डीबगर। ये ऑपरेटिंग सिस्टम या फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर का एक पार्ट है।
अब यहाँ पे बात करेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की। मैंने बताया था एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपकी समय समय पर रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं। जैसे आपको लेटर वगैरह टाइप करना है, प्रेजेंटेशन बनाना है, तो कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए? M S office. Photo design करना है तो फोटोशॉप, पोस्टर वगैरह बैनर वगैरह बनाना है, डिज़ाइन ग्राफिक डिज़ाइन करना है तो कोरल ड्रा, पेज डिज़ाइन करना है तो पेज मेकर, वीडियो एडिट करना है तो एडोब प्रीमियर या अलग अलग सॉफ्टवेयर। आपको चैटिंग करना है व्हाट्सअप, पोस्ट वगैरह कुछ करना है, फेसबुक चलाते हैं आप, इंस्टाग्राम चलाते हैं, तो सबकी एक स्पेसिफिक टास्क है कि नहीं। जैसे फेसबुक में मैं बोलूँ कि लेटर टाइप कर लो तो करोगे क्या? किस में करोगे? एम एस वर्ड में। तो इन सब का काम स्पेसिफिक होता है। इस स्पेसिफिक काम के कारण इन्हें बोल देते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उपयोग के आधार पर सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे मिलेंगे, वर्ड प्रोसेसिंग एम एस वर्ड से रिलेटेड, स्प्रेडशीट एक्सेल से रिलेटेड, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर मिलेंगे आपको पावर पॉइंट से रिलेटेड, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर टैली वगैरह करते हैं, है ना। मल्टीमीडिया बोले तो जिसमें आप वीडियो, ऑडियो, वॉइस दुनिया भर के सारे काम कर सकते हैं, वो कहलाते हैं मल्टीमीडिया। जैसे प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर भी इसमें आ जाएंगे। डीटीपी सॉफ्टवेयर में फोटोशॉप से रिलेटेड, पेज मेकर से रिलेटेड, कोरल ड्रा, ये सारे सॉफ्टवेयर डीटीपी में आ जाएंगे। डेटाबेस में कौन से आएंगे बताओ जरा? एम एस एक्सेस पढ़े ना अपन ने। इंटरनेट सॉफ्टवेयर में कौन कौन से आ जाएंगे? गूगल क्रोम आ जाएंगे, माइक्रोसॉफ्ट एज आ जाएंगे, जिसका काम इंटरनेट से रिलेटेड होता है। तो सभी स्पेसिफिक काम कर रहे हैं कि नहीं बताओ। जैसे मान लो इंटरनेट वाले सॉफ्टवेयर को हम बोले कि भाई प्रेजेंटेशन बनाओ तो बनाएगा क्या? नहीं। तो इसलिए इन्हें बोला जाता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के सभी प्रकार हैं। इनके बारे में आगे देखो, आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें यहाँ जानकारी दी है, एक बार सरसरी नज़र से देख लेना। जैसे इसमें कौन कौन सी चीज़ें आती है देखो, एम एस वर्ड आ जाता है, गूगल डॉक ऑनलाइन चलता है आपका, ये वर्ड पेड है। उसके बाद देखो अलग अलग आई बी एम का लोटस वर्ड प्रो है, वर्ड परफेक्ट है, एप्पल वर्क है। इसके बाद स्प्रेडशीट प्रोग्राम क्या करते हैं बताओ मुझे। स्प्रेडशीट का मतलब हो जाता है रो और कॉलम में जिन सॉफ्टवेयर में काम किया जाता है, डेटा एनालिसिस करना, डेटा स्टोरेज करना, कैलकुलेशन, रिपोर्टिंग, ये सारे काम कौन करता है? स्प्रेडशीट। अब सबसे अच्छा कौन सा है इसमें बताओ जरा? एक्सेल, जिसका उपयोग हमने करे उसी के भाई बंधु नीचे भी दिए, जिनका उपयोग हमने नहीं करे, ये वाला आप कर सकते हैं, इसका उपयोग ऑनलाइन होता है, मतलब अपने मोबाइल में आप गूगल सीट डाउनलोड कर लो और उसका उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद आ जाते हैं प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर। तो प्रेजेंटेशन में ट्यूटोरियल बना सकते हैं, जैसे मुझे पढ़ाना है ऑनलाइन तो मैं उसका उपयोग करूंगा। डिजिटल पोर्टफोलियो एनिमेशन से रिलेटेड है, फोटो स्लाइड शो बना सकते हैं, स्टोरी टेलिंग है। इसके बाद है आपको टीचिंग करना है, बिजनेस से रिलेटेड है, यहाँ governance and citizen services, job seeker, बहुत सारी चीज़ों के लिए किसका उपयोग किया जाता है? प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा हमारा जो हम उपयोग करते हैं? पावर पॉइंट। और इसी का ऑनलाइन वर्जन गूगल के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, क्या नाम है? गूगल स्लाइड। इसके बाद और इसके साथ ही लोग हैं जो अलग अलग प्रकार से देखने को मिल जाते हैं। इसके बारे में कुछ कुछ लिखा है, जैसे कब लॉन्च हुआ है, ठीक है, कितनी लैंग्वेज को सपोर्ट करता है, बेसिक बेसिक है सर, दो दो पॉइंट याद भी रहे तो बहुत है।
फिर डीटीपी सॉफ्टवेयर आ जाते हैं जिसमें न्यूज़ लेटर वगैरह, न्यूज़पेपर है, ब्रोशर है, मैगजीन है, बुक्स है, अदर प्रिंटिंग मटेरियल जितने भी होते हैं वो कौन काम करता है, डीटीपी सॉफ्टवेयर। जैसे एडोब पेज मेकर, फोटोशॉप, ये सब सेकंड सेम में पढ़ेंगे अपन। इसके बाद फोटो एडोब इन डिज़ाइन है, पब्लिशर है, क्वार्क एक्सप्रेस है, कोरल ड्रा है, ये सारे सॉफ्टवेयर डीटीपी सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। नेक्स्ट मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया का उपयोग क्यों किया जाता है? देखो ये पांच चीज़ें दी है आपको, टेक्स्ट है, ऑडियो है, ग्राफिक्स है, इसके अलावा आपको वीडियो मिलेगा और एनिमेशन। ये पांचों चीज़ का उपयोग जिस एप्लीकेशन में किया जाता है वो कौन से सॉफ्टवेयर कहलाते हैं? मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर। तो मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर में देखोगे, देखो आप वीडियो देखते कि नहीं देखते, मैक्स प्लेयर चलाते होंगे, वीडियो प्लेयर चलाते होंगे, गाने सुनते कि नहीं, ऑडियो प्लेयर चलाते हैं, म्यूजिक प्लेयर, वीडियो एडिटिंग करना है, फोटो एडिटिंग करना है, प्रेजेंटेशन बनाना है, एनिमेशन बनाना है, बहुत सारी चीज़ें इससे रिलेटेड है, सब कहलाते हैं आपके मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर। इसके बाद और आ जाते हैं अकाउंटिंग। अकाउंटिंग में क्या होता है बताओ मुझे, लेखा जोखा रखना, टैली वगैरह, एक्सेल भी इसमें आ जाता है हालांकि, पर हम टैली को इसमें शामिल करते हैं, क्विक बुक है, फ्रेश बुक है, तो ये चीज़ आ जाती है। अब बात करते हैं हम किसकी, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बताया था मैंने, कंप्यूटर की कार्यक्षमता एक समय के बाद स्लो हो जाती है, काम करना स्लो कर लेता है या फिर बहुत सारी चीज़ें उसमें दिक्कत आती है, तो उन सभी परेशानियों को दूर करने का काम कौन करते हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। जैसे अनावश्यक डाटा को डिलीट करना, डिस्क में अनावश्यक स्पेस हो गया तो उसको हटाने का काम करना, यूज़र की सिक्योरिटी मैनेज करना, वायरस आ गया तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का उपयोग, सॉफ्टवेयर समय समय पे अपडेट भी होते हैं, नहीं होते, मोबाइल में करते कि नहीं अपन, सिस्टम क्लीन करना, डेटा को प्राइवेट मतलब जो है सिक्योरिटी मेंटेन करना डेटा की। उसके अलावा आपको फॉर्मेटिंग, डिस्क की फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिंग मतलब सजाना होता है, परंतु उसमें ट्रैक और सेक्टर मैनेज किए जाते हैं। तो सब यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, इनके नाम भी यहाँ हैं, एक बार और अपन देख लेंगे ओपन करके। अब नेक्स्ट टॉपिक आपका देखने को मिल जाता कौन सा, कंप्यूटर लैंग्वेज। तो अपन इसको नेक्स्ट डे पढ़ेंगे, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको अभी सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर एक बार देख लेना वीडियो पूरा, और ये मैंने पूरी नोट्स को दे दिया हूँ टेलीग्राम में, टेलीग्राम में और व्हाट्सअप में दोनों जगह मिल जाएगी। चलो एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं आपको, सॉफ्टवेयर पढ़े ना अपन ने अभी, तो सॉफ्टवेयर आपका आ जाता है थर्ड यूनिट में, मतलब फंडामेंटल्स की कौन सी यूनिट है, थर्ड यूनिट कंप्यूटर फंडामेंटल्स की। तो इसमें देखो डिवाइस ड्राइवर अभी देखे अपन ने, डिवाइस ड्राइवर का मतलब क्या है, हम कोई भी डिवाइस कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं तो उसको काम करने योग्य बनाने के लिए एक सॉफ्टवेयर लगता है, वो क्या कहलाता है, डिवाइस ड्राइवर, ठीक है। जैसे माउस के लिए माउस का ड्राइवर लगेगा, प्रिंटर अटैच करते हैं प्रिंटर का ड्राइवर लगेगा। अब यूटिलिटी प्रोग्राम क्या होता है, कंप्यूटर के मेंटेनेंस के लिए, अभी देखे ना अपन ने, तो देखो ये क्वेश्चन आया साफ साफ मेन एग्जाम में, डिवाइस ड्राइवर क्या होता है और यूटिलिटी प्रोग्राम, इस पर कंप्लीट टिप्पणी लिखो, तो उसके एग्जाम्पल वगैरह सब हम लिख सकते हैं। फिर देखो एक और क्वेश्चन आया, उदाहरण के साथ सॉफ्टवेयर के वर्तमान परिदृश्य, बोले तो वर्तमान में सॉफ्टवेयर का क्या क्या उपयोग होता है उसको आपको बताना है। जैसे एम एस वर्ड का उपयोग वर्तमान में क्या हो रहा है, लेटर वगैरह बनाने के लिए, डॉक्यूमेंट बनाने के लिए। एक्सेल का उपयोग क्या किया जा रहा है, डेटा एनालिसिस करने के लिए।
गूगल मीट का उपयोग किया जाता है ऑनलाइन पढ़ाई के लिए, है ना, लाइव क्लास के लिए। इसके अलावा हम यूट्यूब भी एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है, तो उसके लिए क्या किया जाता है भाई, अगर मनोरंजन है उसके लिए, पढ़ाई के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए, तो कम से कम चार पांच सॉफ्टवेयर के बारे में अपन लिख सकते हैं। तो वो हो जाएगा आपका ये क्वेश्चन का आंसर। अब ये क्वेश्चन का स्पेसिफिक आंसर नहीं मिलेगा कहीं, ये तो अपने को पता ना वर्तमान में हम कौन कौन से सॉफ्टवेयर उपयोग कर रहे हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम भी हम लिख सकते हैं, विंडोज इलेवन हम लिख सकते हैं। फिर देखो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नेक्स्ट टॉपिक है अभी जो हम बात करेंगे, उसके बारे में देख लेंगे। देखो यहाँ वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर देखे अपन ने, एम एस वर्ड है, गूगल डॉक्स है, तो वो सारे सॉफ्टवेयर के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी। स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर भी देखे अपन ने। उसके बाद अपन ने प्रेजेंटेशन देखे और डीटीपी, यहाँ चार ही पूछा अपन ने, वहाँ बहुत सारी कैटेगरी देखे। अब देखो यहाँ एक और क्वेश्चन, असेंबलर, इंटरप्रेटर, कंपाइलर, तीनों के बीच में अंतर बताओ, तो अपन डायग्राम बना के समझा सकते हैं। नंबर सिस्टम तो अलग है, अपन आगे इसके बारे में देखेंगे। तो इसमें अपनी बची क्या, प्रोग्रामिंग। प्रोग्रामिंग कंप्लीट हो जाती है, नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चालू होगा फिर, कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन का मतलब क्या हो जाता है, बातचीत। मान लो कंप्यूटर भी बातचीत कर सकता है और हम भी कर सकते हैं, वो चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे।